हेलो फ्रेंड्स, मैं Aditya Jain, CA CS CMA CFA का फैकल्टी। ये video CA final risk management elective paper के रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के लिए है, तो बाकी स्टूडेंट्स इस वीडियो को ना देखें क्योंकि इसमें उनके लिए कुछ भी नहीं होगा। MCQ का जो बुक है, जो 40 नंबर का आपको एग्जाम में आने वाला है, मैंने आपको एक सेट ऑफ बुक दे दिया था। एक सेट ऑफ बुक मैंने कहा था कि वो अभी इन प्रिपरेशन स्टेज है और वो बुक भी तैयार हो चुका है, बन चुका है। तो आपके पास दो MCQ बुक के सेट हो गए, मतलब 40 नंबर और आप ओपन बुक एग्जाम है तो आप ये दोनों किताब लेकर जा सकते हैं। और मैंने हजारों क्वेश्चन, ऑल पॉसिबल क्वेश्चन इस MCQ बुक में कवर करने की कोशिश की है। ठीक है, अलग-अलग मॉडल टेस्ट पेपर के हिसाब से, अलग-अलग चैप्टर के हिसाब से मैंने बहुत सारे एमसीक्यूज कवर कर दिए। मतलब इससे बाहर आने का मेरे लग-, हिसाब से सवाल ही पैदा नहीं होता, बिकॉज मैंने all possible combinations MCQ book में कवर किए हैं। एक बुक नहीं है MCQ का, मैंने दो बुक दिए हैं। तो दूसरा बुक भी बन के तैयार हो चुका है, उसका जो नोटिफिकेशन है, उसका जो लिंक है वो आपको ग्रुप में मिल जाएगा, जो ग्रुप में आप ऑलरेडी ज्वाइंड हैं। तो ये इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए था। आप लोग बहुत बेसब्री से इस बुक का इंतजार कर रहे थे। एक बुक ऑलरेडी मैंने इशू कर दिया था, ये दूसरा सेट ऑफ बुक है। आई होप रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर तो हम लोग 100% मार्क्स सिक्योर करके रहेंगे। तो ये छोटा सा वीडियो जस्ट आपको इन्फॉर्म करने के लिए कि MCQ of risk management set number 2 मैंने इशू कर दिया है। प्लीज आप लोग अपने ग्रुप में उससे डाउनलोड कर लें और अकॉर्डिंगली उसे सॉल्व करें, और यह बुक भी आप एग्जाम में कैरी कर सकते हैं। Thank you so much.